हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आवर यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हार्दिक स्वागत है आज हम लाइफ एक्स में आपके लेकर रहे हैं एक खाज जानकारी जो आपके लिए काफी फाइदेमन्द साबित हो सकती है जी हाँ दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे खीरे के छिलके के कुछ फाइदों के बारे में जी हाँ आपने बिल्कुल सई सुना दोस्तों खीरा ही नहीं बलकि उसका छिलका भी काफी फाइदेमन्द होता है तो आज इसी बारे में हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं तो चले दोस्तों इसके बारे में विस्तार पूर्वग बात करते हैं दोस्तों हम सभी अक्सर खीरे का सेवन करते समय उसके चिलके को निकाल देते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि खीरे का चिलका भी काफी फाइदेमंद होता है दरसल खीरे के चिलके में फाइबर होता है जो कि पाचन क्रिया को दुरूस्ट करने में मदद करता है इसी के साथ खीरे के चिलके का सेवन करने से कबसे भी राहत मिरती है तो आईए जानते हैं कि खीरे के चिलके का सेवन करने से किस तरह के फाइदे होते हैं नमबर एक, विटामिन खीरे के चिलके में विटामिन के अच्छे स्त्रोथ होते हैं जिससे हमारे शीर की हट्टियां मजबूत रहती हैं और रक्त के थक्के यानि की ब्लड क्लोर्स बनने भी कम हो जाते हैं दोस्तों रोजाना अगर आप अपनी डाइट के साथ खीरे का सेवन करते हैं तो इससे आपका वजन गटता है इसमें कैलरी की मातरा भी कम होती है लेकिन छिलके के साथ खीरा खाना ज्यादा फाइदिमन साबित होता है चिलके के साथ ही खीरा खाने से हमारे आखों की रोशनी तेज हो जाती है क्योंकि खीरे के छिलके में विटामिन A और बीटा कैरोटीन के अच्छे स्थरोत होते हैं बीटा कैरोटीन हमारी आँखों के स्वास्ते को बनाए रखने में मदद करता है दोस्तों खीरे का छिलका तोचा की खोई हुई नमी को वापस पाने में मदद करता है इसके लिए आπα खीरे के छिल्के को निकालकर सुखा ले इसके बाद उसे पीसकर नीम्भू की कुछ बूंदे उसमें मिला ले इसके बाद आप एक कटोरे में इसे पीसकर पेस्ट बना ले आप चाहे तो इसमें अलोवेरा जल भी मिलाकर अपनी तवचा में लगा सकते हैं इस तरीके से आपकी तवचा तरो ताजा हो जाएगी नमबर पांच तवचा को हाइडरेट करने में मददगार खीरे का चिलका तवचा से समद्दित कई समस्याओं से राहत दिलाने में मदद करता है इनका इस्तिमाल करने से आप रैशेज, टैनिंग और सन बर्ण जैसी समस्याओं से भी राहत पा सकते हैं और इसी के साथ ये आपकी तवचा को हाइडरेट करने में भी मदद करता है। उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो दोस्तों ये है हमारा आज का खास टोफिक जिसमें हमने आपको बताया कि खीरा ही नहीं बल्कि इसका छिलका भी काफी फायदे मन्द होता है। अगर आप भी खीरे के चिलके के इन फाइदों का बरपूर लाब उठाना चाते हैं तो आप आज से ही खीरे के चिलके को फेकना बंद कर दें और इसका सेवन कर इन फाइदों का बरपूर लाब उठाएं और खुद को स्वस्थ बनाए रखें अगर आपको हमारी वीडियो फाइदे मन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके ज्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाएं लाइक और कमेंट करके अपना फीड़बेक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना ना भूले कीप शेरिंग और कीप सपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग